घर के ही सामग्री से आज हम ऐसा nasta बनाएंगे जो बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। बाज़ारों में ऐसी अच्छी हेल्थी रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलेगी फ्रेंड, ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाल लेना है। आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाए, अब हम डालेंगे इसमें एक कप सूजी। तो आप बारीक सूजी ले लीजिएगा फ्रेंड्स। अब अच्छे से इसे हमें भून लेना है। तो भूनते टाइम आप ये याद रखें कि मीडियम फ्लेम पे हमें गैस कर देना है और अच्छे से इसे हम ज़्यादा गोल्डन ब्राउन होने तक नहीं भूनना है, लगभग दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है अच्छे से। अच्छे से भून के हो गया है फ्रेंड। अब इसमें हम दो कटोरी पानी ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें हम थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। अच्छे से चलाते हुए जब तक इसका पानी अच्छे से सूख ना जाए तब तक इसे हम कुक करेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप, इस तरह का हो गया है। अब इसे हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने फ्रेंड इसे ट्रांसफ़र कर लिया है बाउल में। अब इसे ठंडा होने के लिए हम रख देते हैं। तो अब हमें लेना है तीन उबले हुए आलू। तो इसे हमें ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। तो इसी तरह का देखिए आपके पास फ्रेंड ग्रेटर हो तो आप इसे घिस लीजिए आलू को। तो आप देख सकते हैं इसी तरह मैंने सबको ग्रेट कर लिया है। अब इसमें डालते हैं हरी मिर्च। तो आप तीखे के अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं। साथ ही डाल देते हैं एक मीडियम साइज़ का ऑनियन बारीक कटा हुआ और ढेर सारा हरा धनिया। साथ ही थोड़े मसाले ऐड कर देते हैं। इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच अमचूर पाउडर लिया है हमने, इससे खट्टापन आएगा, बहुत ही टेस्ट लगता है। साथ ही ले लेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई स्पून हल्दी। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। तो अच्छे से मैश करते हुए फ्रेंड इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो इसका बाइंडिंग फ्रेंड इस, इस तरह का हम शेप लेंगे। हमारा बैटर अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे बाइंडिंग के लिए तीन चम्मच गेहूं का आटा। तो फ्रेंड अगर आपको गेहूं का आटा ना डालना हो तो आप मैदा भी डाल सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये हमारा डो की शेप में आ जाए। तो थोड़ा सा मैंने फ्रेंड्स इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है ताकि हमारा आटा अच्छे से डो सेट हो जाए। तो देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह का अच्छे से तैयार हो गया है। अब बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो इसे हम तीन भागों में बांट लेते हैं फ्रेंड्स। तो हमें बहुत ज़्यादा छोटा छोटा साइज़ नहीं लेना है, बड़े साइज़ में लेना है। तो एक छोटा सा बच गया है फ्रेंड, तो मैंने तीन भागों में अच्छे से बरोबर बांट लिया है। अब इसे हमें बेलन से बेल लेना है। तो इसमें आपको आटा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड तो आप थोड़ा सा इसके ऊपर छिड़क सकते हैं। तो इसमें मैंने देखिए थोड़ा सा आटा छिड़क दिया है और नीचे भी इस तरह लगाकर अच्छे से हम बेलन से बेल लेते हैं। तो बहुत ही पतला साइज़ हमें नहीं बेलना है, मीडियम साइज़ का ही रहेगा फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं इतने साइज़ का मैंने इसे बेल के तैयार किया है। इसका देखिए थिकनेस ऐसा रहना चाहिए। तो साइड साइड फटेंगे फ्रेंड तो टेंशन मत लीजिए, इसे हमें कट कर लेना है। तो आपके पास कोई भी बर्तन हो ग्लास कटिंग का तो आप इस तरह काट सकते हैं। तो इसमें मैंने देखिए दो शेप में काट लिया है फ्रेंड। तो कितने अच्छे से देखिए तैयार हो गया है। तो इसे जो एक्स्ट्रा निकला है फ्रेंड वो वापस हम आटे में मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं अब इसमें हम सफ़ेद तिल लगा देते हैं। तो देखने में काफ़ी टेस्टी लगता है और बहुत ही बेहतरीन आपका नाश्ता खिलकर उठेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड इसी तरह हमें लगा के रख देना है। तो आप आप चाहें फ्रेंड तो मैं दूसरा तरीका बताती हूँ आपको। तो इस तरह देखिए नीचे आप तिल को फैला लीजिए। जो दो हम बेलन के लिए तैयार करेंगे, जो हम बेलेंगे फ्रेंड उसी के ऊपर हम इस तरह रख देंगे और हल्के हाथों से हम बेल कर तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड इस तरह भी देखिए आप बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से हमारे सफ़ेद तिल अच्छे से चिपक जाएंगे। तो अच्छे से चिपक जाए फ्रेंड तो देखिए अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो आप नीचे से देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से बनकर तैयार हुए हैं। तो इसी तरह हम फ्रेंड सबको तैयार करेंगे। जो एक्स्ट्रा तिल का बचा हुआ है फ्रेंड उसका टेंशन मत लीजिए, हम वापस आटे में मिक्स कर देते हैं। तो देख सकते हैं इसी तरह मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। तो बहुत ही टेम्पटिंग बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए फ्रेंड अब स्टफिंग हम भरना स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह मैंने बनाकर रख दिया है सबको। अब इसकी हम टिक्की शेप में ले सकते हैं। तो थोड़ा सा हम ऑयल लगा लेते हैं हाथों में ताकि हमारे हाथों में आलू चिपके ना। तो आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से टिक्की का शेप ले सकते हैं। तो मैंने देखिए एक वड़े के शेप का टिक्की ले लिया है। इसे हम थोड़ा हाथों से दबा देंगे। तो फिर इस तरह हमें तैयार करना है। तो आप देख सकते हैं। तो इसी तरह मैं दोबारा भी आपको बता देती हूँ। तो टिक्की के शेप में आपको ले लेना है फ्रेंड। अगर आप इस तरह बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ज़रूर बनाकर देखिएगा, यकीन मानिए आपको ये नाश्ता काफ़ी पसंद आएगा।
तो देखिए इस तरह मैंने तैयार करके रख लिया है। तो चल तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जो टिक्की बना के रखे हैं फ्रेंड, इसे हम पलट कर रखेंगे। तिल बाहर के शेप में रहेगा। तो इसी तरह देखिए मैंने लगा लिया है एक टिक्की, इसी के पास हम दूसरा भी सेट कर देते हैं। तो जिस साइड तिल लगा हुआ फ्रेंड, उसे ऊपर की साइड रखिए। तो इस तरह हल्के हाथों से आप दबा लीजिए, ज़्यादा हमें प्रेस नहीं करना है। तो देख सकते हैं आप कितने टेस्टी बनकर रेडी हुए हैं। तो इसी तरह हम सब बनाकर रेडी कर सकते हैं फ्रेंड। बहुत ही टेस्टी देखिए, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो, तो हमें ऑयल फ्रेंड तो इसी के थिकनेस पे चाहिए, नीचे साइड के। ज़्यादा हमें ऑयल नहीं डालना है, सिर्फ पाँच से छः चम्मच ऑयल डालना है ताकि नीचे लगे रहे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, तो हमारा ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तभी हमें डाल देना है। ज़्यादा हाई फ्लेम पे आप नहीं रखिए, मीडियम फ्लेम पे रखिएगा। तो मैंने तीन डाल दिया है फ्रेंड। तो अच्छे से हम इसे एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे ही कुक होने के लिए रख देते हैं। तो आप देख सकते हैं हम ऑयल कितना डाले हैं, नीचे की कंसिस्टेंसी से उतना ही रहना चाहिए। इसे हम पलट लेंगे एक मिनट बाद। तो इसी तरह फ्रेंड लो फ्लेम पे ही अलटते पलटते एक से दो मिनट के लिए कुक करेंगे। फिर मीडियम फ्लेम पे आप करके इसे क्रिस्पी कर सकते हैं। तो इसी तरह फ्रेंड अलटते पलटते तीन से चार मिनट लगते हैं। तो बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं इसी तरह अलटते पलटते मैंने तीन से चार मिनट के लिए टाइम लगा है इसे कुक होने में। अब इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड कितने टेस्टी बनकर रेडी हुए हैं। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ऐसी नई नई रेसिपी आप लोगों को मिल सके। तो इसी तरह हम सबको तैयार कर लेंगे फ्रेंड। तो लीजिए हमारा गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी सुपर हेल्थी नाश्ता बनकर तैयार है फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं कितने टेम्पटिंग नाश्ता बनकर रेडी हुए हैं। इसे मैं कट करके दिखा रही हूँ। देख सकते हैं आप कितने मज़ेदार नाश्ता हमारे बनकर रेडी हुए हैं। तो आप बच्चों के टिफ़िन के लिए या फिर शाम के नाश्ते के लिए बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है फ्रेंड। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देख सकते हैं आप कितने क्रिस्पी हैं। इस तरह बनाइए फ्रेंड, एंजॉय कीजिए। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friend, take care, thanks for watching.